दोस्तों, मैं Vishal Srivastava SSC stenographer 2018 batch से सीबीएसई डिपार्टमेंट में सेलेक्टेड कैंडिडेट हूँ। हम अब आज हमने कुछ newspaper के टॉपिक डिस्कस किए थे, जिसमें मैं newspaper The Hindu के डिस्कस किया हूँ और उसमें कुछ रूल बताए थे। तो आइए अब हम देखते हैं उस रूल पे क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं, आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनते हैं, एसएससी क्वेश्चंस उस रूल के अकॉर्डिंग, उस रूल के बेस पे क्वेश्चन कैसे पूछती है, ये सारी चीज़ें देखते हैं, जो चीज़ें आप लोगों की काफ़ी हेल्पफुल होंगी आप लोगों को देखने के लिए। ठीक है, बाकी The Hindu की पांच पार्ट की वीडियो बन चुकी है, जितने लोग पार्ट वन पार्ट टू करके बन चुकी है, छः छः से पार्ट सिक्स तक हम डाल चुके हैं। जितने लोगों ने वहाँ नहीं देखा है वो जा कर के उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। और ये एरर का टॉपिक देखने से पहले अगर आप The Hindu की पूरी वीडियो देख लेंगे जो मैंने पार्ट सिक्स डाली है, तो ये एरर और अच्छे ढंग से समझ में आएंगे आप लोगों को। ठीक है, और जितने लोग हमसे telegram पे जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक उसकी दी गई है, आप लोग वहां आ करके हमसे telegram से जुड़ सकते हैं। और चलिए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि एरर कैसे पूछते हैं। और तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? The government has used vague and unspecific language. Government चूंकि सिंगुलर, उसके अकॉर्डिंग हैज़ लगा हुआ है, सही लिखा हुआ है। हैज़ के बाद थर्ड फॉर्म लिखी है, ये भी सही लिखी गई है, यानी कि इस पार्ट में कोई एरर नहीं है। वैग्यू एंड अनस्पेसिफिक लैंग्वेज, तो एंड से दो सेम वर्ड जोड़ते हैं। सेम का मतलब क्या कि अगर निगेटिव एंड के इधर निगेटिव सेंस वाला वर्ड है तो इधर निगेटिव सेंस वाला वर्ड होना चाहिए, और एंड के इधर पॉजिटिव सेंस वाला वर्ड है तो इधर पॉजिटिव। वैग्यू यानी कि not clear, तो इधर अनस्पेसिफिक लैंग्वेज दिया है, दोनों निगेटिव वर्ड हैं, यानी कि सही दिए गए हैं, निगेटिव सेंस के वर्ड हैं, सही दिए गए हैं। एंड का यूज भी यहाँ पर सही है। Indicating its willingness to discuss with the full agenda, तो हमने बताया था कि फुल एजेंडा को डिस्कस करने के लिए, है ना, तो डिस्कस के साथ जिस चीज़ को डिस्कस करते हैं वहाँ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाते हैं। तो एरर जो है यहाँ पर है। क्या होना चाहिए यहाँ पर, क्या यहाँ होना चाहिए डिस्कस द फुल एजेंडा। ठीक है, यहाँ विद या अक्सर अबाउट करके दे देगा, डिस्कस अबाउट फुल एजेंडा। तो हमें ये ध्यान रखना है कि डिस्कस जिस चीज़ को डिस्कस करते हैं, पूरे एजेंडा को डिस्कस कर रहे हैं, तो जिस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं वहाँ पे किसी प्रीपोजिशन का हम यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, तो यहाँ होना चाहिए the government has used vague and unspecific language indicating its willingness to discuss full agenda. यहाँ विद का यूज नहीं होना चाहिए। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। The government of India, the government of India चूंकि सिंगुलर है इसलिए यहाँ पर आया है is, ऑफ प्रीपोजिशन के पहले गवर्नमेंट लिखा है, उसके अकॉर्डिंग इज आया है। Government of India is also committed, ठीक है, टू फाइंड, यहाँ हम बताए थे कि कमिट के साथ जो प्रीपोजिशन यूज होता है वो कैसा यूज होता है, क्या प्रीपोजिशन यूज होता है, टू। यानी कि अगर कमिट के साथ टू प्रीपोजिशन यूज होता है, इसका मतलब हम सीधा-सीधा कहना चाह रहे हैं कि यहाँ टू क्या है, प्रीपोजिशन है। और अगर टू प्रीपोजिशन होता है तो प्रीपोजिशन के बाद अगर वर्ब आती है तो उसकी आईएनजी फॉर्म ही हमेशा यूज होती है। आप लोग रूल लिख लीजिएगा, प्रीपोजिशन के बाद यदि वर्ब आती है तो उसकी आईएनजी फॉर्म ही यूज होती है। यहाँ कमिट के साथ टू प्रीपोजिशन लगा हुआ है तो इसके बाद यहाँ आईएनजी फॉर्म यूज होनी चाहिए और यहाँ होना चाहिए क्या, फाइंडिंग। यहाँ क्या होना चाहिए, फाइंडिंग, ठीक है ना। अब एक चीज़ देखते हैं हम, look forward to, look forward कुछ फ्रेज है, लुक फॉरवर्ड के साथ भी टू प्रीपोजिशन आता है, इसलिए लुक फॉरवर्ड के बाद टू प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज होती है। क्यों? क्योंकि लुक फॉरवर्ड के साथ टू प्रीपोजिशन होता है, प्रीपोजिशन के बाद आईएनजी फॉर्म आती है। तो आप लोग लिख लीजिएगा look forward to with a view to, look forward to with a view to, ठीक है, with a view to, look forward to, addicted to, addicted to, habituated to, ठीक है, इन सब के साथ to, oppose to, given to, taken to, इनके बाद टू प्रीपोजिशन आता है, यानी इसके बाद अगर वर्ब आएगी तो उसकी आईएनजी फॉर्म यूज होगी। कमिट के साथ टू प्रीपोजिशन आता है, इसलिए इसके बाद आने वाली वर्ब कौन सी फॉर्म में होगी, आईएनजी फॉर्म में होगी। तो यहाँ होना क्या चाहिए, the government of India is also committed to finding a logical solution to the relevant issues. आगे देखते हैं, आगे लिखा हुआ जो है फार्मर्स आर प्लानिंग, जो फार्मर हैं वो प्लान कर रहे हैं, ठीक है, ए शो ऑफ स्ट्रेंथ, शक्ति प्रदर्शन को प्लान कर रहे हैं, शो ऑफ स्ट्रेंथ का प्लान कर रहे हैं। इन दिसंबर थर्टी, तो हम देखते हैं तीस जो दिसंबर है वो क्या है, तीस दिसंबर ये डेट का नाम है, और डेट के पहले हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का यूज़ करते हैं। डेट के पहले हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का, यानी कि यहाँ पे होना क्या चाहिए, ऑन दिसंबर थर्टी, यहाँ इन नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए ऑन दिसंबर थर्टी, ठीक है। इन का यूज़ किसके साथ होता है, मंथ के पहले इन का यूज़ होता है। मंथ और ईयर, मंथ और ईयर के पहले हम यूज़ करते हैं इनका, मंथ और ईयर के पहले हम किसका यूज़ करते हैं, इनका। इन 2020, ठीक है, इन 1947, इन जनवरी, इन फरवरी, तो वहाँ हम किसका यूज़ करते हैं, इनका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हम पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से आप लोगों की इंग्लिश अच्छी हो, ठीक है। जो एरर या इम्प्रूवमेंट के पार्ट्स में गलती होती है वो यहाँ से आपको हम सॉल्व कराते रहेंगे। Tens of thousands of farmers has been protesting on the borders of Delhi for 30 straight days. एक बात देखते हैं, tens of thousands of farmers में प्रीपोजिशन के पहले लिखा है टेंस, ठीक, ये क्या है, प्लरल है, तो इसके बाद आने वाली वर्ब कैसी होनी चाहिए, प्लरल होनी चाहिए, यानी कि हैज़ का यूज नहीं होना चाहिए, यहाँ क्या होना चाहिए, हैव। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा एरर कौन से पार्ट में है, यहाँ होना चाहिए हैज़ की जगह क्या होना चाहिए, हैव बीन प्रोटेस्टिंग। क्यों? क्योंकि टेंस जो है वो प्लरल लिखा है और इसके अकॉर्डिंग वर्ब कैसी आनी चाहिए, हैव आनी चाहिए। तो यहाँ होना चाहिए tens of thousands of farmers have been protesting. अच्छा, यहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूअस का क्यों यूज हुआ है, क्योंकि यहाँ 30 स्ट्रेट डेज समय दिया है, तो अगर समय दिया होगा तो परफेक्ट कंटिन्यूअस का यूज होता है, ठीक है। अगर समय नहीं दिया होता है तो जनरली कंटिन्यूअस टेंस का यूज करते हैं। यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज हुआ है, हैज या have been plus I N G form, फिर सिंस या फॉर का यूज दिया है, तो यहाँ पे फॉर लिखा हुआ है क्योंकि पीरियड ऑफ टाइम है और पीरियड ऑफ टाइम के पहले हम किसका यूज करते हैं, फॉर का। सिंस का यूज एक बात ध्यान दीजिएगा, सिंस एक पूछता है since time immemorial, since time immemorial होता है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। सिंस इमेमोरियल टाइम कभी नहीं होता है, ठीक है, तो टाइम इमेमोरियल होता है पहली बात, इमेमोरियल टाइम नहीं होता है, तो ध्यान दीजिएगा टाइम इमेमोरियल होता है, इसके पहले कभी फॉर का यूज नहीं करते हैं, या तो सिंस टाइम इमेमोरियल होता है या for time, from time immemorial होता है। कभी भी फॉर टाइम इमेमोरियल लिखा है तो गलत है। यहाँ से एरर दो तरीके से पूछ सकता है, या तो वो इमेमोरियल टाइम दे देगा तो हमें सही सीक्वेंस इसका क्या है, टाइम इमेमोरियल होता है। दूसरी बात, फॉर टाइम इमेमोरियल दे देगा तो हमें ध्यान रखना है कि सिंस टाइम इमेमोरियल या फ्रॉम टाइम इमेमोरियल होता है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 5 राउंड्स ऑफ टास्क, बातचीत के 5 round, have already been held, तो हैज बीन हेल्ड आयोजित किए गए between the central ministers to farmer leaders. तो हम ध्यान रखेंगे, हमने बताया था newspaper अभी अभी जो, जो इससे पिछला newspaper डिस्कस हुआ है उसमें हमने बताया था कि बेटविन और बोथ के साथ किसका यूज़ करते हैं, एंड का यूज़ करते हैं। तो यहाँ between the central ministers and farmer leaders, ठीक है, हम ध्यान रखेंगे यहाँ कि बेटविन के साथ यहाँ टू नहीं लगेगा, यहाँ किसका यूज़ होगा, एंड का यूज होगा, ठीक है। Between the central ministers and leaders, तो वहाँ एंड का यूज होगा, बोथ और बेटविन के साथ एंड का यूज होता है, ठीक है।
इतनी बातें समझ में आ गई। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। The wider Samyukt Morcha, Samyukt Kisan Morcha, the wider Samyukt Kisan Morcha held an ने आयोजित किया है, held an internal consultation to discuss about its response to the invitation. Response के, इनविटेशन के रिस्पांस को डिस्कस करने के लिए। तो जिस चीज़ को डिस्कस करते हैं, डिस्कस के साथ उसके साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाते हैं, ठीक है। हम क्या करेंगे, डिस्कस के साथ जिस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं वहाँ कोई प्रीपोजिशन का यूज नहीं होगा। हम जैसे इनविटेशन के रिस्पांस को डिस्कस करने के लिए हम कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाएंगे, यहाँ होना चाहिए discuss its response to the invitation, ठीक है ना। डिस्कस, किसी मैटर को डिस्कस करते हैं तो होता है discuss the matter, discuss the matter. हाँ, ये भले होता है कि विद his father, अगर हम अपने फादर के साथ मैटर को डिस्कस कर रहे हैं तो विद his father लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जिस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं वहाँ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाएंगे। तो यहाँ होना क्या चाहिए, the wider Samyukt Kisan Morcha held an internal consultation to discuss its response to the invitation. Next question देखते हैं, मिस्टर अग्रवाल नोटेड that. यहाँ दैट क्या है हमने बताया, जब भी आप लोग ये दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि दैट एक सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है, इसके पहले वाला सेंटेंस किस में है, नोटेड पास्ट में लिखा गया है, यानी इसके बाद वाला सेंटेंस किस में होना चाहिए, पास्ट में होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे होना क्या चाहिए, हैज़ का यूज नहीं होना चाहिए, यहाँ पे हैड यूज होना चाहिए और होना चाहिए मिस्टर अग्रवाल नोटेड that. क्यों? क्योंकि that subordinate conjunction है, क्योंकि दैट का मतलब यहाँ की निकल, जब दैट का मतलब की निकले तो वो सबऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है, और सबऑर्डिनेट कंजंक्शन के पहले का सेंटेंस यदि पास्ट में है तो बाद का सेंटेंस भी पास्ट में ही होता है, ये रूल है। तो देखते हैं हम that subordinate conjunction, इसके पहले नोटेड पास्ट में लिखा है और हैज प्रेजेंट में लिखा है, तो एरर यहाँ पे है। यहाँ क्या होना चाहिए, had communicated their willingness to hold discussion. और ये ध्यान दीजिएगा कि होल्ड का सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म क्या होता है, हेल्ड, होल्ड हेल्ड और हेल्ड होता है, ठीक है। यही सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म ये यही होती है, और फर्स्ट फॉर्म होती है होल्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Shri she closely resembles as her sister, ठीक है। तो रिजेंबल्स का मतलब होता है की तरह दिखना, और हमने ये बताया है कि रिजेंबल के साथ किसी प्रीपोजिशन का हम यूज नहीं करते हैं, खासकर एज का यूज दे करके एरर पूछता है, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं हम क्या होना चाहिए, she resemb-, closely resembles her sister, यहाँ एज का यूज नहीं होगा, ठीक है, हमने बताया था।
जो newspaper हमने डिस्कस किया है पार्ट सिक्स, उसमें हमने बताया है, ये सारे रूल डिस्कस वहाँ हो चुके हैं। अब अप्लाई कैसे होंगे ये यहाँ देख लेते हैं, एरर कैसे वहाँ से पूछे जाएंगे। She closely resembles her sister होना चाहिए, वहाँ एज हर सिस्टर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ एरर कहाँ पे है, एज वाले पार्ट में है। नेक्स्ट देखते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन है he had he has not signed on the letter. ठीक है, he has not signed on the letter. तो यहाँ पहली बात आप लोग लिख लीजिएगा, ये साइंड लिखा हुआ है जगह जगह जहाँ पे चारों ऑप्शन में साइंड है। ठीक है, ईडी लगा हुआ है। ठीक, यहाँ भी ईडी लगा है, यहाँ भी ईडी लगा है और यहाँ भी, यानी तीनों जगह आप लोग साइंड कर लीजिएगा, पहली बात। ठीक है, अब देखिए ये लिखा है साइंड इन, साइंड एट और साइंड। ठीक है, तो he has not signed on the letter नहीं, साइन जिस चीज़ पर करते हैं उसके साथ हम कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाते हैं, तो ना तो साइन साइंड इन लगेगा ना साइंड एट लगेगा। यहाँ क्या होना चाहिए, साइंड होना चाहिए और ऑप्शन नंबर सी सही होना चाहिए। ठीक है, थोड़ा सा लिखने में हो गया है गलती, तो वहाँ पे ईडी होगा, साइंड लिखा होगा, सभी ऑप्शन में साइंड लिखा हुआ है। ठीक है, अब बताइए आप लोग, he has not signed the letter होगा, किसी लेटर को साइन करने के लिए साइन द लेटर होना चाहिए, साइन ऑन द लेटर नहीं होना चाहिए। तो साइन का मतलब होता है हस्ताक्षर करना, ठीक, ये वर्ब होती है। और जो सिग्नेचर है, सिग्नेचर ये नाउन होता है। सिग्नेचर क्या होता है, नाउन, हस्ताक्षर। तो ये बात ध्यान रखेंगे कि साइन का मतलब होता है हस्ताक्षर करना, ये वर्ब होती है, और सिग्नेचर जो है वो क्या होता है, नाउन होता है। नेक्स्ट और ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, the two two actors bearing little resemblance each other. तो ये बात ध्यान दीजिएगा, अभी हमने बताया कि रिजेंबल के साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं आता है, है ना। लेकिन पार्ट सिक्स में जो वीडियो हमने डाली है, बार बार मैं कह रहा हूँ कि वहाँ जा कर के आप लोग वो वीडियो देखने के बाद जो एरर का क्वेश्चन रोज़ कराया जाएगा, ये एरर का क्वेश्चन, तो वो आप लोग देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो रिजेंबल के साथ एज का यूज़ होता है, एज का यूज़ नहीं करते हैं, किसी भी प्रीपोजिशन का यूज़ करते ही नहीं है। लेकिन वहाँ हमने बताया था कि रिजेम्बलेंस, रिजेम्बलेंस के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं। ठीक है, रिजेंबल के साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगता है, लेकिन रिजेम्बलेंस के साथ हम टू प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ होना क्या चाहिए, little resemblance to each other. ठीक है, little resemblance to each other. अब बात आती है ईच अदर की, तो यहाँ से एरर तो यहाँ पे है, यहाँ टू होना चाहिए। बाकी हम समझते हैं कि ईच अदर का यूज दो के लिए होता है और टू एक्टर्स हैं इसलिए ईच अदर का यूज हुआ है। तो आप लोग देख लीजिए, ईच अदर ईच अदर और वन एन अदर। तो दो के लिए हम ईच अदर का यूज़ करते हैं और दो से अधिक लोग हैं तो वन एन अदर का यूज़ करते हैं। ठीक है, दो के लिए हम ईच अदर का यूज़ करते हैं और दो से अधिक लोगों के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, वन एन अदर का यूज़ करते हैं। ठीक है, आशा करते हैं बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो अब से जो वीडियो पड़ेगी वो The Hindu की जो वीडियो पड़ेगी या जो भी newspaper, जितने भी newspaper जैसे भी हम डिस्कस कराएंगे, वो newspaper करने के बाद उससे क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं वो सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे। आप लोगों को अच्छा लग रहा हो चैनल को जा कर के लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जितने ग्रुप हों आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करें। आप लोग कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं और शेयर करते हैं तो हमारा भी, हम भी मोटिवेट होते हैं और हम लोगों को भी लगता है कि हाँ कुछ अच्छा करना चाहिए। फिर हम नेक्स्ट वीडियो और अच्छा लेके आ सक आएंगे। और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके हमें ये ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लग रहा है। Thank you for watching this video.